हेलो दोस्तों, Power plant guide में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे air and flue gas path in CFBC boiler. CFBC boiler में एयर किन किन पाथ को फॉलो करता है और जो Flue Gas होते हैं वो किन किन पाथ को फॉलो करते हुए एटमॉस्फेयर में रिलीज होते हैं, उन सभी बातों का डिस्कस हम लोग इस वीडियो में डिटेल में करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले बात करते हैं एयर पाथ की। तो इस boiler में एयर के लिए पीएफएन और एसएफएन होता है। पीएफएन एक तरह का सेंट्रीफ्यूगल फैन होता है जो एटमॉस्फेयर से एयर को सक करके boiler को एयर प्रोवाइड करता है। इसमें एक प्राइम मूवर लगा होता है जो इलेक्ट्रिक ड्रिवन होता है, जिसकी मदद से ये फैन रोटेट करता है, जो एटमॉस्फेयर से एयर को सक करके boiler को एयर प्रोवाइड करता है। इस पीएफएन में सक्शन में एक सक्शन डैम्पर लगा होता है और डिस्चार्ज पॉइंट पे एक डिस्चार्ज डैम्पर लगा होता है। जब इस फैन को ऑन किया जाता है तो इस सक्शन और डिस्चार्ज डैम्पर को क्लोज कंडीशन में रखते हैं। ऐसा क्यों करते हैं ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। फैन को ऑन करते ही पहले हम लोग डिस्चार्ज डैम्पर ओपन करते हैं और उसके बाद सक्शन डैम्पर को ओपन करते हैं, जो एटमॉस्फेयर से एयर को सक करके boiler को एयर प्रोवाइड करता है। इस एयर के फ्लो को हम लोग डिफरेंट मेथड से कंट्रोल कर सकते हैं, जिसमें वेरिएबल स्पीड ड्राइव आता है, डैम्पर कंट्रोल मेथड आते हैं, हाइड्रोलिक कपलिंग जिसको स्कूप कहा जाता है और इनलेट गाइड वेन जिसको आईजीवी कहा जाता है, और fan blade pitch control method भी होता है जो एक्सियल फैन में होता है। इन सभी मेथड से boiler के लोड के अनुसार हम लोग को जो एयर फ्लो का रिक्वायरमेंट होता है उससे हम लोग कंट्रोल करते हैं। जैसे ही इस पीएफएन से एयर डिस्चार्ज होता है तो सबसे पहले ये एपीएच में जाता है। एपीएच में Flue Gas से हीट को गेन करने के बाद ये ड्राई हो जाता है। इसके बाद इसको boiler के विंड बॉक्स में भेजा जाता है, जहां पे बहुत सारे नोजल लगे होते हैं और उसके बाद ये बेड मटेरियल को फ्लूडाइज करने के लिए boiler में भेज दिया जाता है। इस पीएफएन के एयर का हम लोग यूज बेड मटेरियल को फ्लूडाइज करने के लिए और फ्यूल का इनिशियली कंबशन के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है एसएफएन। इसमें भी वही अरेंजमेंट लगे होते हैं जो कि एटमॉस्फेयर से एयर को सक करके boiler को एयर प्रोवाइड करते हैं। इसका भी एयर सबसे पहले एपीएच में जाता है, जहां पे एयर ड्राई होने के बाद इसको फर्नेस के फ्रंट और रियर में भेज दिया जाता है। इस ऐसे एयर का यूज फर्नेस में टर्बुलेंस, कोल का कंप्लीट कंबशन और एक्सेस एयर प्रोवाइड करना होता है। ये ऐसे एयर फर्नेस में इस तरह से जुड़े होते हैं ताकि ये फर्नेस में टर्बुलेंस को क्रिएट कर पाएँ। टर्बुलेंस की मदद से कोल और एयर का मिक्सअप अच्छे तरीके से हो पाता है, जिससे कोयले अच्छी तरह से जल पाते हैं। चूँकि ये पीए और एसए एयर एपीएच के थ्रू लाए जाते हैं, जिसके कारण से ये ड्राई होता है, जिसके कारण हमारा कंबशन इंप्रूव होता है, कोयले का कंजप्शन बचता है और इस boiler की एफिशिएंसी बढ़ती है। अब इसके बाद आता है Flue Gas Path. तो फ्लू गैस क्या होता है? तो किसी भी फ्यूल के कंबशन के बाद जो गैसों का मिक्सचर होता है उसे हम लोग फ्लू गैस कहते हैं। यहाँ पर जो कोयले के कंबशन के बाद फ्लू गैस रेडी होता है वो फर्नेस के बाद super heater, economiser, APH, ESP और आईडी के थ्रू चिमनी से बाहर एटमॉस्फेयर में रिलीज कर दिए जाते हैं। अब जैसे ये फ्लू गैस एपीएच आउटलेट में आता है तो इसकी टेम्परेचर 130 टू 150 हो जाती है, जो ईएसपी इनलेट टेम्परेचर होता है। ईएसपी इनलेट टेम्परेचर को लो क्यों नहीं रखा जाता है, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। इसके बाद ये फ्लू गैस ईएसपी में जाती है और उसके बाद आईडी फैन लगा होता है जो इन सभी फ्लू गैस को सक करके चिमनी के थ्रू एटमॉस्फेयर में इसे रिलीज कर देता है। फर्नेस में इस फ्लू गैस की वेलोसिटी 4 से 5 मीटर पर सेकेंड होती है और जैसे जैसे ड्राफ्ट नेगेटिव होते जाता है वैसे वैसे इस फ्लू गैस की वेलोसिटी भी बढ़ते जाती है। फ्लू गैस जैसे ही ईएसपी में जाती है तो चूंकि ESP large volume of flue gas को कंटेन कर सकता है तो यहाँ पे इसकी वेलोसिटी कम हो जाती है। फिर आईडी के थ्रू ये सक करके चिमनी के थ्रू बाहर रिलीज कर दिए जाते हैं। इस boiler में चूंकि पॉजिटिव और नेगेटिव फैन लगे होते हैं, जिसकी मदद से इस boiler में Balanced Draft को मेंटेन किया जाता है। ड्राफ्ट क्या होता है? तो फर्नेस में जो फ्यूल का कंबशन होता है उसके प्रेशर और एटमॉस्फेयर में जो एयर होता है उसका प्रेशर के डिफरेंस को ही हम लोग ड्राफ्ट कहते हैं। इस फर्नेस में आईडी फैन की मदद से हम लोग स्लाइटली नेगेटिव प्रेशर माइनस वन या माइनस टू मेंटेन करते हैं, ताकि इस boiler में फ्रेश एयर प्रोवाइड होता रहे और फ्लू गैस जो है वो एटमॉस्फेयर में रिलीज होता रहे। तो ये रहा air and flue gas path in CFBC boiler. I think कि ये air and flue gas path आपका क्लियर हो गया होगा। अगर इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। I hope कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी नॉलेजफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपके लिए नॉलेजफुल रहा तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि इस तरह के नॉलेजफुल वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।